हाय फ्रेंड तो आज मैं बनाने वाली smoky corn rice और सच मानो इतनी स्वादिष्ट लगती है ये cornrice तो आप देखते जाओ पूरी वीडियो। तो सबसे पहले मैं चावल को पकने के लिए छोड़ देती हूँ। आप कोई भी चावल ले सकते हो। तो मैं बासमती राइस ली हूँ, इसमें मैं पानी डाल के पकने के लिए छोड़ देती हूँ। अब जो मैं इसमें कॉर्न जो मिलाने वाली हूँ तो उसका मैं तैयारी कर लेती हूँ। तो मैं एक ताज़ी कॉर्न ले रही हूँ, हरी देख सकते हो। तो इसे मैं छील लेती हूँ और ये आजकल तो सभी जगह मिल जाते हैं। और यदि आपको नहीं भी मिल रहे हैं तो जो पकी हुई मिलती है तो वो भी आप घर में ला के छील के बना सकते हो। और आप फ्रोजन वाली भी जो स्वीट कॉर्न होती है उससे भी बना सकते हो, लेकिन उससे वैसा टेस्ट नहीं आएगा क्योंकि उसे आप सेंक नहीं सकते हो, रोस्ट नहीं कर सकते हो। तो इसे मुझे तो रोस्ट करना है चूल्हे के ऊपर। तो जो मैं चावल उधर डाली थी इस चूल्हे पे मैं ऊपर रख देती हूँ और इस चूल्हे के ऊपर मैं कॉर्न को पकने के लिए छोड़ देती हूँ। और चार मैं टोमेटो ले रही हूँ, इसे भी मुझे सेंकना है चूल्हे के ऊपर। और चार लहसुन की कलियाँ भी उसे भी मैं सेंक लूँगी। तो देख सकते हो ये रेड वाली टोमेटो नहीं है, एक रेड वाली टोमेटो आती है जो उतनी जूसी नहीं होती जिसे लोग ज़्यादातर सैलेड में खाते हैं। तो ये वाली मैं टोमेटो इसलिए ले रही हूँ क्योंकि इसकी जो रस होती है और जो cornrice जो बनाऊंगी इसमें स्वाद बहुत ज़्यादा ही आता है। तो आपको यदि ऐसी वाली टोमेटो मिल रही तो ऐसा ही यूज करो। तो टोमेटो को भी अच्छे से ऊपर नीचे मैं सेंक ले रही हूँ। और जो लहसुन की कलियाँ वो भी सीख चुकी है तो इसे मैं प्लेट के ऊपर रख लेती हूँ। और टोमेटो को भी ऊपर नीचे करके अच्छे से पका लेना है। तो ये टोमेटो भी सीख चुकी है तो इसे भी मैं प्लेट में रख लेती हूँ। अब जो कॉर्न है सीखी नहीं है तो इसे ऊपर नीचे करते रहना है। तो देख सकते हो सीख चुकी है, इसे भी मैं प्लेट में निकाल लेती हूँ। और जितने भी सभी चीज़ें सभी के छिलके साफ़ करने हैं तो सबसे पहले मैं कॉर्न का जो दाने हैं उसे मैं निकाल लेती हूँ। तो इस दाने को निकालने में थोड़ी सी मेहनत लगती है। और क्या है, जब कुछ आप स्वादिष्ट चीज़ बनाना चाह रहे हो तो थोड़ी सी मेहनत तो लगती है। तो लगभग दाने निकल चुकी है।
और ये जो टोमेटो इसके भी छिलके निकाल लूँगी तो पहले मैं लहसुन के छिलके निकाल लेती हूँ। देख सकते हो थोड़ी सी ज़्यादा भी लग चुकी है तो इससे भी थोड़ा स्मोकी टेस्ट अच्छा आता है। तो यदि आपको नहीं पसंद है तो आप नाइफ से उसे खरोंच के निकाल भी सकते हो या कट करके। तो मैं थोड़ी बहुत जो लहसुन में लगी हुई उसे मैं रहने दे रही हूँ। और टोमेटो भी छील के बारीक बारीक मैं कट कर ले रही हूँ, जैसी भी बारीक नहीं, मोटी पतली जैसी भी आप कट कर सकते हो। एक मैं हरी मिर्च ले रही हूँ और अदरक के टुकड़े आधे इंच के बराबर और सभी को मिलाकर इसका अच्छा सा प्यूरी बना लेना है। तो देख सकते इधर तैयारी हो चुकी, कॉर्न के दाने निकल चुके हैं और जो प्यूरी भी बन चुकी है। अब जो ड्राई मसाले हैं उसे मैं थोड़ी सी ड्राई रोस्ट कर लेती हूँ। तो तीन छोटी साइज़ की मैं चिली ले रही हूँ, आधी चम्मच के बराबर मैं गोल मरीच ब्लैक पेपर जो होते उसे ले रही हूँ, आधी चम्मच मैं सौंफ ले रही हूँ और आधी चम्मच जीरा, खरा जीरा जो ले रही हूँ और आधी चम्मच मैं धनिया ले रही हूँ, खरा धनिया। तो इसे अच्छे से सेंक लेना है ऊपर नीचे करके। और थोड़ी सी जब इसमें आवाज़ आने लगेगी पट पट की तो इसे निकाल लेना। और इसका देख सकते हो मैं पाउडर बना चुकी हूँ मिक्सर में डाल के। अब मुझे बारीक कटी हुई प्याज, थोड़ी सी धनिया पत्ता और थोड़ी स्प्रिंग ऑनियन जो लीफ होते हैं उसकी कटी हुई। तो मैं तेल डाल के इसमें मैं जीरा डाल रही हूँ, थोड़ा सा हींग पाउडर आधी छोटी चम्मच के बराबर। अब इसमें मैं प्याज डाल रही हूँ, कटी हुई प्याज। और अच्छे से प्याज को भूनना है। जब तक प्याज की जो कलर है थोड़ी चेंज ना हो जाए। अब इसमें मैं नमक डाल रही हूँ स्वाद अनुसार, हल्दी पाउडर छोटी चम्मच, आधी चम्मच के बराबर हल्दी पाउडर डाल रही हूँ। अब इसमें जो मैं कॉर्न डाली थी उसे भी अच्छे से भूनना है उसी प्याज के साथ। आपको चलाते रहना है।
और ये जो मसाले तैयार किए थे, ड्राई मसाले, उसे डाल के थोड़ी देर तक ऊपर नीचे करके भूनना है। और जो मैंने प्यूरी बनाई थी, उसे भी डाल के अच्छे से कॉर्न के साथ ही पकाना है। और आपको मेरी वीडियो पसंद आ रही हो तो प्लीज़ प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। तो अभी अच्छे टाइम तक आपको पकाना है क्योंकि जब तक टोमेटो की जो पूरी रस है वो सूख ना जाए। लगभग देख सकते हो मसाले लगभग ड्राई होने लगी है। लगभग टोमेटो भी सूख चुकी है और कॉर्न भी अच्छे से पक चुकी है। तो जो मैंने राइस बनाई थी उसे मैं थोड़ा थोड़ा करके मैं डाल रही हूँ। और थोड़ा डाल के आपको अच्छे से मिलाना है। आपको ऊपर नीचे करके अच्छे से मिक्स कर लेना है। और ये cornrice तैयार हो चुकी है। अब इसमें मैं जो कटी हुई स्प्रिंग ऑनियन लीफ जो है उसे मैं मिक्स करूँगी। और थोड़ी देर तक आपको ऊपर नीचे करके चावल को भी पकाना है मसाला, मसाले के साथ। देख सकते हो मैं स्प्रिंग ऑनियन डाल रही हूँ और ऊपर नीचे करके चला लेना है। ऐसे मैं साइड कर लेती हूँ। और देख सकते हो smoky corn rice तैयार हो चुका है। तो आपको पसंद आई तो मेरे वीडियो को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा।